हर पुरुष की चाहत होती है कि उसका शरीर मजबूत और ताकतवर दिखे ताकि उसकी जो परसनेल्टी है वो और वी जादा अच्छी देखने भी लगे लेकिन आजकल अधिकतर पुरुष अपने खान पान पर पहली बात तो ध्यान नहीं देते और व्यायाम तो बिलकुल ही छोड़ चुके हैं जिसकी वज़े से शरीर दुबला पतला और कमजोर सा हो जाता है शरीर में कमजोरी के समस्या से आजकल बहुत से लोग परशान है और अगर आप भी उन लोगों में से हैं तो बता दो आजके इस वीडियो में आपको एक नहीं दो नहीं बलकि तीन ऐसी चीजों के बारे में बताने जा रहा हूं जिनका सेवन अगर आप नहीं करते थे तो इस वीडियो के बाद आप करना शुरू कर देंगे तो आईए चली जानते हैं कि एक एक करके वो चीज़ें क्या हैं लेकिन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल भंडाल डेव एंटी इंफ्लेमेटरी तत बहुती भरपूर मातरा मिलते हैं आवला में पाई जाने वाले तत पुर्षों के शरीर को लंबे समय तक जवान बनाय रखने में सायक होते हैं आवला का सेवन करने से पुर्षों के बाल भी देखा जाए तो लंबे समय तक काले रहते हैं और त पुर्षों को आवले या फिर आवले का मुरब्बा का सेवन तो कम से कम जरूर करना चाहिए आए चलिए नंबर दो की और बढ़ते हैं तो वह है खजूर खजूर का सेवन करने से शरीर को भरपूर मात्रा में प्रोटीन फाइबर विटामीन A, विटामीन K, साथ ही केल्शिय मेगनीशियम और आईरन जैसे पुशक तत्त भरपूर मात्रा मिलते हैं जो शरीर को मजबूत और ताकत वर बनाये रखने में बहुत ही जाधा सायक माने गए हैं रोजाना सुबन नाष्टे में खजूर का सेवन दूद के साथ आपको करना चाहिए ऐसा करने से आपकी जो मास्पेशियां जो मसल्स हैं वो आपकी ग्रो होंगी साधी साथ हो मजबूत भी बनेगी किशमिश का सेवन करने से शरीर को आईरन, पोटेशियम, कैल्शियम, मेगनेशियम और फाइबर जैसे पूशक तद तो अधिक मातरा में मिल जाते हैं जो सेहत के लिए बहुत ही जादा फाइदमन होते हैं किशमिश का नियमिश सेवन करने से कबसी की समस्य से भी छुटकारा मिल जाता है और शरीर के सभी समस्य धीरे-धीरे खत्म होने लगती हैं साथ ही अगर आप किशमिश का सेवन करें तो इससे आपको वसन भी बहुत ही तेजी से बढ़ सकता है तो यह उन लोगों के लिए आपको कैसा लगा है वीडियो की नीचे कमेंट करें साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत बुलेगा सब्सक्राइब किजिए और साथी साथ उसके बाजू के बैल आकून को जबाएगा जिससे आप हमारे चैनल बंडार टीवी किस प्रकार की नई वीड वीडियो देखने के लिए धन्यवाद